हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल recipe. इसका नाम है methi matar malai. जो लोग मेथी नहीं खाते ना, उनको भी इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। methi matar malai बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल ले लिया है और डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जिसमें है दालचीनी, तेज़पत्ता, हरी इलायची और काली मिर्च। कुछ देर भूनने के बाद इसमें डाल देंगे एक प्याज, जिसे मैंने रफली चॉप किया है, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इसे भी हम लगभग एक मिनट के लिए सौटे करेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं रफली चॉप करके। साथ ही डाल दिया है काजू और हल्का सा नमक, ताकि ये जो टमाटर और प्याज है ना, वो एकदम जल्दी से पक जाए। हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट बाद हमारा प्याज टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और अच्छे से पक गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा करने रख देंगे। जब तक वो ठंडा होगा तब तक यहाँ पे हम एक कप मटर को बॉईल कर लेंगे पानी में। तो जब तक मटर बॉईल हो रहे हैं तब तक एक पैन में एक और बड़ा चम्मच तेल गरम कर दीजिए और उसमें डालेंगे मेथी। मेथी को अच्छे से धो के लिया है और इसे एकदम रफली चॉप कर लिया है। हल्का सा नमक डाल के इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लीजिए। वैसे तो ये जो मटर मेथी हम यहाँ पे पका रहे हैं ना, वो डायरेक्टली हम ग्रेवी में डाल सकते हैं बाद में, लेकिन उससे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। और वैसे भी ये सब काम कब कर रहे हैं, जब ये मसाला ठंडा हो रहा था तब तक। तो जब तक ये मसाला ठंडा हो गया है, इसे ग्राइंड भी कर लिया है, उस तरफ हमारा मटर भी बॉईल है और हमारा मेथी भी पक चुका है। बस इन सबको कंबाइन करेंगे। तो उसके लिए एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर दीजिए, उसमें जीरा डालिए और जीरा जैसे ही चटक जाए ना, इसमें डालेंगे मसाले जैसे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और फिर डाल दीजिए हमारा ऑनियन टमाटो पेस्ट जो हमने रेडी किया था। बस इसे मिक्स कर दीजिए। ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे ऑलरेडी पका चुके हैं। अब दो बड़ा चम्मच क्रीम ऐड कीजिए। आप चाहे तो फ्रेश क्रीम यूज़ कर सकते हैं अमूल वाली, या फिर जो घर में दूध के ऊपर मलाई जम जाती है ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम मेथी और हमारा बॉईल किया हुआ मटर। नमक ऐड कर दीजिए ऊपर से स्वाद अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा जो सब्ज़ी है ना, वो थोड़ा थिक लग रहा है, इसीलिए ग्रेवी टाइप बनाने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। जिस ग्राइंडर जार में मैंने पेस्ट को ग्राइंड किया था ना, उसी में मैंने आधा कप पानी लिया है और इसमें डाल देंगे। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर पका लूँगी लगभग पाँच मिनट के लिए।
और पाँच मिनट बाद हमारा जो सब्ज़ी है वो बनकर रेडी है। देखिए, लग रहा है ना देखने में ही बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग। बस लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी, रफली हाथ से क्रश कर दीजिए और फिर डालिए। एंड फाइनली इसमें जाएगा एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, जो हमारी सब्ज़ी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। गार्निश कीजिए कटे हुए हरे धनिए के साथ और आप चाहे तो इसे जीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, चपाती, रोटी, पराठा, इन सब के साथ बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। लेकिन सर्व करने से पहले गार्निश ज़रूर कीजिएगा क्रीम के साथ, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और अगर recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए। बाय।